असलाम अलेकूम नाजरीन मैं सीमा शेफ आपका इस्तवाल करती हूँ अपने चैनल मुक्तलिफ जायखे में आईए मैं आज बनाने वाली हूँ शिर्खुर्मा शिर्खुर्मा तो हम बहुत अलग अलग तरीके से बनाते हैं लेकिन मैं बहुत सिंपल बता रही हूँ आपको बहुत जल्दी ही बन जाता है इसमें हमें क्या-क्या चीज की जरूरत लगेगी इसमें हमें पहले ड्राइफूट्स लेंगे यह साथ से आठ पिस्ता लिये हैं मैंने चार से पांच च्वारे लिये हैं एक चमत चिरॉंजी ली है दस से बारा हमने बदाम लिये हैं साथ से काजू लिये हैं इन सब चीजों को मैंने एक घंटा पहले भीगा दिया था उसके बाद उनको कट कर लिया है चीरॉंजी को हमें भीगा मसल के दो लेना है ताकि इसका छिलका निकल जाए इसमें हमने पाव टीज्पून लिया है और हाफ इंच दाठ चीनी का तुपड़ा लिया है एक कटोरी हमने शकर लिये है तक्रीव 100 ग्राम होगी ए एक कफ हमने सिवाई लिये है यह बुनी हुई और हमने 1 लीटर दूद लिया है दूद हमने एक कटोरिय शकर डालके पहले ही बॉइल करके रख लिया है अब हमें पहले मेवा फ्राई करनी है आए देखते हैं कि इसमें दो चम्मा चम घी डालेंगे पहले हम मेवा को फ्राई करेंगे इसमें हमने देशी घी लिया है देखिए नाजरीन थोड़ा ही लिया है क्योंकि हमें शिर्फुर्मे में भी डालना है एक एक करके हम सारी मेवा को फ्राइब कर लेंगे जैसा आप स्लो रखें ताकि आपकी मेवा चले नहीं और एक साथ आप प्राइब कर सकते हैं अलग-अलग करने की जुरुवत नहीं है लेकिन स्लो प्लेंगे इसको बहुत दाख ब्राउन नहीं करना है इतम लाइट सा कलर आ जाए ताकि इसका कच्छापन निकल जाए और पोडिये क्रिस्पी हो जाए मुष्किल से 5 मिनिट्स लगेंगे इसको लीजे नाजरीं मेवा हमारी फ्राइब हो चुकी है देखिए एक दम लाइट सा कलर आया है इसमें आप देख सकते हैं एक दम लाइट ब्राउन सा कलर आया है इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे हमने इसलिए जादा नहीं डाला था कैसे हमें निकालने में इजी रहे इतना ही डालना है कि इजी फ्राइब हो सके चिरांची होती है वह जड़ी जल जाती है इसलिए एकदम लाइट प्लेम पर ही रखना है इसको कि देखें नाजरीं कि तम गूल्डन सी अच्छा सा कला राया है अच्छी सी खुश्बू आ रही है इसमें आईए अब हमें सिवाई प्राइ कर ली है उसके लिए हमें गी लेना है इसी बरतन में हम गी ले लेंगे अब हमें गी थोड़ा ज्यादा लगेगा क्योंकि शिरपूर्मा में थोड़ा गी दिखना चाहिए थोड़ा सा और इसमें हम जाचीनी का कपड़ा लादेंगे अब बस दो सेकेंड के लिए बागी तो इसका फ्लेवर हम जब दूर में बनाएंगे तक फ्लेवर अच्छे से आ जाएगा अब हमें सिवाई डाल देनी है तो डासा इसको हमें भूनना है वैसे तो यह भूनी भी होती है लेकिन हल्क असा बस खुश्पू आजाए इसमें मिक्स हो जाएगी इसमें बस इतना गया स्लो कर देंगे और इसमें तकरीब हम एक कप पानी आड़ करेंगे पानी आड़ करने का मकसद इसलिए है इसमें के सिवाई हमारी थोड़ी सी फूल के अच्छे से गल जाती है अगर हम इसमें डालते हैं तो अक्सर यह देखा गया है कि यह दूद में डलते ही शिर्खूर्मा हमारा फट जाता है और यह अच्छे से हमारा शिर्खूर्मा गाड़ा होकर बनेगा बस एक दो सेकेंड बस इसको हमें करना है कि बस फूल जाए शिवाई तक्रीबन हमारी होने आ रही है देखिए देखिए फूल रही है यह सिवाई यह हमारी इतने पर हमें से बंद कर देंगे अब हमें दूद रखना है वापस से ग्यास पर जो हमें पहले से शकर डालके गरम किया हुआ है इन सेवाईयों को हमें दूब में टाल देना है अज़्ड़त है अज़्ड़त है इसमें एक पहतरीन से खुश्बू आने लगी है कि उसी घी में हमने मेवा भी फ्राइ की थी इसको हमें थोड़ी देर पकाना है इसमें उबाल आने के बाद थोड़ा स्लो करके हमें पांच से दस मिनट तक पकाना है जब हमारा शीर कुर्मा गाड़ा होने लगे तो हमें फिर गैस पन कर देना होगा कि इसमें हम इलाइची पाउडर भी आड़ कर देंगे ताकि इसका अच्छे से फ्लेवर इसमें मिक्स हो जाए देखिए नाव दिरिन हमारा शीर कुर्मा तकरीबन तयार हो चुका है बस एक पांच मिनट का देरी और है अब इसमें हम एक चुटकी जाफरान डाल देंगे ताकि इसमें एक हल्क का सा फ्लेवर आजाए यह हमने पहले इसलिए नहीं डाला कि तो बहुत पीला-पीला इसम अब यह गया संबन कर देंगे तो एक पती का इसका हल्का हल्का कलर छूटेगा वह बहुत अच्छा लगेगा आए इसमें थोड़े सी हम ड्राय फूट बीस केंदा डाल देंगे बाकी हम उपर से डालने के लिए रखेंगे चुवारे जो हैं चुवारे वाला पाट यह सार आप डालने इसमें ताकि थोड़े नरम हो जाएं और बाकी उपर से डालने के लिए आप रखें जब आप सर्फ करें तो उपर से आप डाल के रखें दो से तीन मिनट और इसको स्लो आँच पर पकाएं पिर यह रेडी हो जाएगा लीजे नाजरीन यह हमारा शीरपूर्मा रेडी है आप इसको बनाएं खाएं अपने फ्रेंज को भी खिलाएं यह बहुत ही सिंपल रेसिपी है बहुत जद्धी बन जाता है और आपको यह मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसको लाइक करें शेर करें और करें इंशाला आप नेक्स रेसिपी के साथ इंशाला सीमा शेख फिर हाजिर होगी अल्ला हाफेज